एक प्रश्न इसके बारे में कोई इसका उत्तर नहीं देता।
केसी सिंह जी, क्या यूक्रेन मौजूदा उस स्थिति में है, क्योंकि सैन्य तकनीकी पैसे आपको दे दिए जाएंगे, लेकिन लड़ना तो आपको खुद अपने ही लोगों के ताकतों से है, अपने सैन्य जितने भी सैनिक आपके हैं, तो क्या उसके लिए यूक्रेन आपको तैयार दिखता है?
अब हमें पता नहीं उन्होंने अपनी फौज कैसे डिप्लॉय की है, क्योंकि देखिए रूस सारे पूरे यूक्रेन पे तो काबू नहीं है।
बिल्कुल
उत्तर से आया, दक्षिण से आया, उनकी फौज लगी हुई है। खारकिव को काबू किया, कीव में लगे हैं, लेकिन पश्चिमी साइड तकरीबन लगता है कि अभी फौज इनकी ज़्यादा नहीं गई। एयर अटैक किया लेकिन फौज नहीं है, तभी लोग आ जा रहे हैं उन देशों में, रोमानिया में। इनके अभी एक स्टेटमेंट आई है इनके विदेश मंत्री की, यूक्रेन की, वो कह रहे हैं कि एयर टू एयर मिसाइल्स हमें जो नए आए हैं वो मिल गए हैं।
जी,
अब समझ भी नहीं आता इनके जहाज कहाँ हैं, क्योंकि शुरू में रूस ने कोशिश की है कि मिसाइल मार के इनके हवाई जहाज़ों को, इनके एयरपोर्ट को, उनको सबको डिग्रेड कर दिया जाए। कहीं छुपाए तो नहीं हुए इन्होंने, ये नहीं मालूम, क्योंकि नेटो ने 6 महीने का उनको पता था, नेटो से इनकी बातचीत हो रही थी।
बिल्कुल।
अब नेटो को भी पता है कि रूस कहां से आएगा, कैसे आएगा।
बिल्कुल,
कोई फॉल बैक स्ट्रेटजी है क्या, रिजर्व्स हैं इनके पास? ये तो नहीं हुआ कि रूस की फौज कीव के अंदर घुस जाए और इनके कुछ फौजी कहीं और से आके हथियारों के साथ बाहर से आ जाएं, ये नहीं मालूम।
हाँ। और यहां पर हम दिखा पा रहे हैं इस मैप के जरिए, जरा समझिए कि रूस ने चारों तरफ से कैसे घेराबंदी कर दी यूक्रेन की, कीव पर कब्जा करने की उसकी लगातार कोशिशें, लेकिन यूक्रेनी फौज किस तरह से पूरे दमदार तरीके से लड़ रही है ये अपने आप में इस मैप के जरिए आप समझ सकते हैं। जब एक बड़ी सेना आपके सामने खड़ी हो उसके बावजूद आपका मनोबल हाई हो और आप लंबा खींचने के मूड में हो, ताकि जितना लंबा ये खींचेगा रूस उसके बाद उतने ही दबाव में आएगा। हम आपको यहां पर दिखा रहे हैं कि रूसी फौज कहां कहां तैनात है और यूक्रेन को चारों तरफ से आप किस तरह से घेर लिया गया है। चाहे कीव को भी हम आपको दिखा रहे हैं जहां रूसी सैनिक काफी तेजी से आगे की ओर बढ़ते हुए, हालांकि कल ही ये माना जा रहा था, सीधे जी द्विवेदी जी, कल ही ये माना जा रहा था कि रात तक हो सकता है कीव पर कब्जा कर ले रूस, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और यूक्रेन ने अपनी राजधानी को अब तक बचाकर रखा हुआ है।
देखो, ये जो पूरी जो कहानी बदलेगी वो कीव के ऊपर ही केंद्रित है, क्योंकि रशिया का ये पॉसिबली उस फौज का ये इरादा होगा कि हम बिल्टअप एरिया में ना लड़ें, क्योंकि बिल्टअप एरिया में मैं खुद, मेरा अनुभव है, बांग्लादेश की लड़ाई में मैं कोमिला बिल्टअप एरिया में लड़ा हूँ कि वहाँ हमलावर की बहुत कैजुअलिटी होती है, एक एक बिल्डिंग मोर्चा बन जाती है और जब ऐसे हालात आते हैं तो वो लड़ाई बहुत लंबी खींची जाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल,
अभी आपने दो क्वेश्चन बताए कि जो यूक्रेन की फौज कहाँ पर है। देखो, हर एक फौज अपना बैटल ग्राउंड चुनती है। यूक्रेन की फौज की बैटल ग्राउंड शहर है, वो शहरों में लड़ेगी, वो मैदान में नहीं लड़ेगी, क्योंकि वहाँ रशिया का बहुत ही एक एडवांटेज है।
बिल्कुल।